इस बार का स्री किष्ण जनमाष्टमी कई मायनों में बेहत खास है। सबसे बड़ी वज़ा है दूरलव महायोग। जहां इस बार वैसा ही महायोग बन रहा है जैसा द्वापर यूग में कनहया के जन्द के समय बना था। पटना के मसहूर जोतिस वीद डॉक्टर स्रीपती तिरपाठी ने बताया कि इस बार जन्माष्टमी पर दूरलव योग बन रहा है। दूर पर यूग में भगवान किष्ण रोहनी नक्षत्र में पैदा हुए थे। और अस्टमी तिथी का संयोग भी था। ऐसा ही ये अपकी बार भी बनता नजर आ रहा है जो दूरलव योग है। इस बात की पुष्टी मंदार मदसुदन के दरबार पुजारी पंडित अवधिश्ठ ठाकुर ने भी की है। वर्सोबाद ऐसा महासयोग आ रहा है जब भगवान श्रीकिष्ण के जन्म वर्ष का योग मिल र जैपुर के पंडित घंसयाम सर्मा ने भी इस दूरलव महायोग का जिक्र किया है। इस प्रकार अश्टमी तिथी रोहनी नक्षत की यूति होने से जैनती योग का स्रेजन हो जाता है। सास्त्रों में बुद्धुबार्दसा सोम बार को पुर्णे फलकारक बताया गया है सास्त्रों का भचन है कि किम पुनर बुद्धुबारेन सोमे ना पी बिशे सतह अतह अस्मार्थ ग्रिहस्तों के लिए अस्मार्थ ग्रिहस्त मतलब जो लोग घर परिवार में रहते हैं ग् अपने को बिसिस्ट बैश्णों मानने वाले तो ओदेख अस्टमी रोहिणी में 27 अगस्त मंगलवार को स्रिक्रिष्ट जनमास्टमी मनाएंगे वस्तुतह यह परवी दो दिन का है यह दोनों दिन के पक्ष में परियाप्त सास्त्रों के प्रमाण हैं तो 26 तारी को ग्रिहस्त लोग मनाएंगे इस दीन प्रातहकाले अस्तानाजिसे निवर्एत्ष हो कर दीन भर उपवास करते हुए स्रीक्रिष्टम हम सरणंममः स्रीकृष्ट के मंत्रों का जाप करते हुए रात्री में बारे वजे खीरे में रखकर भगवाल स्रीकृष्ण का जन्म कराना चाहिए इनको माखर मिस्री का भोग लगाना चाहिए भोग लगाने के बाद प्रातर कालिन अगर रुग्न है परिशानिया है और बेहतरी चाहते हैं तो निश्चित रुप से आज के दिन मतलब दूसरे दिन 27 तारी को अगर गोदान करते हैं गाय का आदान करते हैं तो फुर्ण लोग की प्राप्ति होती है और सभी कस्टों से निब्रित्ति की प्राप्ति होती है और धन के योग बनते हैं पतना से लोकल एटिंग के लिए सचदानंद की ये रिपो कर्माध भी शो कि भी मुट्रूंड 4 ब diffतें है